तो आज की रेसिपी में हम शेयर कर रहे हैं shimla mirchkisabji. ये shimla mirch है और shimla mirchkisabji सुपर टेस्टी भी बनेगा, हेल्दी भी है। shimla mirch को खाने में ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए, इससे जो डायबिटीज़ के पेशेंट होते हैं उनको बहुत फ़ायदा करता है और हार्ट के जो पेशेंट होते हैं उनको भी बहुत फ़ायदा करता है। अगर shimla mirch को पहले से ही खाने में इस्तेमाल किया जाए तो ये हार्ट जो होता है ना, हार्ट की जो दिक्कतें कम करता है। तो चलिए shimla mirch की रेसिपी को हम शेयर करेंगे और बिना आलू के बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले कढ़ाई में डालेंगे सरसों का तेल। आप लोग जो भी ऑयल इस्तेमाल करते हैं उस तेल को आप लोग डाल के खा सकते हैं, लेकिन फ्रेंड्स मैं तो ज़्यादातर सरसों के तेल में ही सब्जियां बनाती हूँ, क्योंकि ये जो सरसों होते हैं ना, हम लोग पेरा करके सरसों का तेल रख लेते हैं, उसी से बनाते हैं। तो ये जो तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है, डालेंगे इसमें जीरा, ये है सरसों, काले वाले सरसों हैं, और साबुत ये सौंफ डालेंगे, बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है सौंफ जो है। और इसके बाद देखिए ये अच्छे से मतलब तड़क जाएंगे और क्या करेंगे इसके बाद फ्रेंड्स इसमें डालेंगे बारीक कटा लहसुन। ये ऑप्शनल है, अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो डालिए, वरना आप लोग इसको स्किप कर सकते हैं, कोई ज़रूरत नहीं है। इसके बाद डाल देंगे हरा मिर्चा, हरा मिर्चा तो ज़रूर डालिएगा। इसके बाद हम क्या करेंगे, इन सबको अच्छे से थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, इस तेल में भून लेंगे। अब इसमें हम क्या करेंगे, डाल देंगे shimla mirch. तो shimla mirch के आप लोग मोटे मोटे पीस में काटेंगे, क्योंकि shimla mirch बहुत जल्दी से गल जाता है, इसीलिए इसे मोटे मोटे पीस में काटेंगे और थोड़ा सा चला लेंगे। तो फ्रेंड्स जो shimla mirch होता है इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। आप लोग इसको पत्ते गोभी की सब्जियों में देखिए डाल के खाइए, और गोभी के मतलब हर सब्जी में इसको डाल के खाइए और अच्छा लगता है, हर सीजन में मिलता है। तो इसीलिए shimla mirchkisabji ज़रूर खानी चाहिए और जो लोग नहीं खाते हैं उन लोगों को भी खिलाना चाहिए। तो देखिए इसमें हम फिर डाल देंगे तो कुछ मसाले, लाल मिर्च का पाउडर है, थोड़े से हल्दी पाउडर है, थोड़ा धनिया पाउडर है, थोड़े से सब्जी मसाले हैं, और डालेंगे टेस्ट के हिसाब से नमक। तो जो कि shimla mirch जल्दी से गल जाएगा, कम हो जाएगा, तो इसीलिए नमक बहुत ध्यान से ही डालना है। तो देखिए हमने जो नमक डाला है उसमें सेंधा नमक का हमने इस्तेमाल किया है। तो खाने में हम सेंधा नमक इस्तेमाल करते हैं, तो इसलिए देखिए सबको डालने के बाद मिला लेंगे। और बेसन है तो बेसन को हम पहले से ही भून के रखे हुए थे। अगर आप लोगों को भुना, भुना हुआ बेसन ना हो तो आपको अगर चना भुना हुआ हो तो उसको पीस करके इसमें डाल देंगे, बहुत ही अच्छा फ्लेवर रहता है, टेस्ट भी अच्छा आता है। तो लीजिए इसको हमने सभी मिला लिया है। मिलाने के बाद अब क्या करेंगे, इसको हम ढक देंगे। ढक कर अब हम ढकेंगे, पहले नहीं ढकेंगे, लेकिन इन सबको मिलाने के बाद ही ढकेंगे। ढकने के बाद इसको तीन से चार मिनट एकदम लो फ्लेम पे छोड़िएगा। लो फ्लेम पे देखिए ये सब्ज़ी हमारी अब अच्छे से पक गई है। अब हम क्या करेंगे, जब अच्छी सब्जी सब्जी पक गई है तब हम लास्ट में हम डाल देंगे इसमें गरम मसाले और डालेंगे इसमें आमचूर पाउडर। तो जो आमचूर पाउडर है इसको हम एक चम्मच, छोटा चम्मच ही डालेंगे। इसमें टमाटर का देखिए इस्तेमाल हमने नहीं किया है। तो जिस तरह से हम ये सब्ज़ी बना रहे हैं आप लोग इसी तरह से बनाइएगा, वरना बाद में कहेंगे मेरी सब्ज़ी अच्छी नहीं बनी है। तो आप लोग पूरा वीडियो देखते नहीं हैं और वैसे ही जो थोड़ा बहुत देख करके बना लेते हैं तो बोलते हैं कि हमारी सब्ज़ी उतनी अच्छी नहीं बनी थी।
लेकिन जिस तरह से हम बना रहे हैं, आप लोग इसी तरह से अगर बनाएंगे तो आप लोगों के यकीन मानिए बहुत ही सुपर टेस्टी बनेगी सब्जी। तो लीजिए हमने गरम मसाले और अमचूर पाउडर डाल करके मिला लिया। मिलाने के बाद दो मिनट ढकेंगे। ढकने के इसलिए ढके हैं, आप लोग नहीं भी ढक सकते हैं, लेकिन ढकने से ही होता है ना जो मसाले की खुशबू और फ्लेवर इसमें बढ़िया से आ जाता है, टेस्ट भी इसका अच्छा हो जाता है। इसीलिए इसमें भिनने के लिए हमने एक से दो मिनट इसको लो फ्लेम पे ढक दिया था। तो लीजिए ढक, दो मिनट ढकने के बाद इसको हम चला लिए हैं। अब हमारी सब्जी बढ़िया से बन के तैयार हो गई है। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। आप लोग ऊपर से हरा धनिया भी डाल सकते हैं। अब एक पूरी पराठे के साथ आप लोग खा सकते हैं, दाल चावल के साथ इसको भी खा सकते हैं, रोटी के साथ भी खा सकते हैं। इतना ही बढ़िया होता है और ये तो हेल्दी भी होता है। तो आप लोगों से उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी ज़रूर पसंद आए। पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में अगली रेसिपी के साथ।